यूपी के स्कूल के वायरल वीडियो को लेकर कांग्रेस ने सरकार पर सवाल उठाए हैं। कांग्रेस नेता Pawan Khera ने sach bedhadak से एक्सक्लूसिव बातचीत की और यूपी सरकार से कार्रवाई की मांग की। इसके साथ ही राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर Pawan Khera ने कहा कि बीजेपी कितनी भी रैली कर ले, प्रचार कर ले, लेकिन हमारी सरकार की नीतियां घर घर पहुंच रही हैं। राजस्थान में कांग्रेस सरकार रिपीट होगी।
मेरे साथ खास बातचीत करने के लिए Pawan Khera साहब हैं। सर, पहला सवाल लूंगी कि जिस तरह से मुजफ्फरनगर में एक स्कूल में एक हिंसा हुई, एक मुस्लिम बच्चे को एक टीचर हिंदू बच्चों से पिटवा रही है, उस पर कांग्रेस पार्टी का स्टैंड क्या है? क्योंकि
हमारे नेताओं ने उसी वक्त अपना स्टैंड सार्वजनिक किया और बहुत ही दुखदाई ये घटना है। इसमें गुस्सा भी आता है, दुख भी होता है और हैरानी भी होती है कि इस देश में और इस धर्म में जहां स्थान है ही नहीं इस तरह की नफरत का, वहां इस तरह की नफरत कैसे थोपी जा रही है और कौन थोप रहा है। इस नफरत की पाठशाला के प्रधानाध्यापक कौन है ये हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं। वो प्रधानाध्यापक सामने आकर जवाब दें। कहां है स्मृति ईरानी, महिला और बाल कल्याण मंत्री? ये क्या हो रहा है आपके नाक के नीचे? ये क्या हो रहा है? आप तो वहीं उत्तर प्रदेश से सांसद भी हैं, क्यों नहीं जवाब देती, क्यों नहीं एक्शन लेते, क्यों नहीं अब आगे बढ़ बढ़कर ट्वीट करती?
इकतीस और एक तारीख को तीसरी बैठक है इंडिया अलायंस की, लेकिन कल असदुद्दीन ओवैसी का एक बयान आया है। आप लोग लोकसभा की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि ना ही बीजेपी ना ही कांग्रेस, इस देश को अब तीसरे विकल्प की जरूरत है, तीसरी पार्टी का रुख जो है अब आगे आना चाहिए।
नहीं, वो तीसरा विकल्प वो उनके सामने है, इंडिया नाम है उस विकल्प का। उन्हें शायद अभी जानकारी नहीं होगी, उनको कहिए थोड़ा अखबारें पढ़ लें। ये विकल्प आ चुका है, भारतीय जनता पार्टी और उर्फ एनडीए का विकल्प अब इंडिया के रूप में सामने आ चुका है।
आखिरी सवाल लेना चाहूंगी, क्योंकि राजस्थान में आगामी दिनों में विधानसभा चुनाव है, बीजेपी पूरी ताकत लगा रही है, लगातार कई रोड शो आयोजित कर रही है, लेकिन कांग्रेस की ओर से हमें वो प्रचार और प्रसार नहीं दिख रहा। आपको क्या लगता है, क्या बीजेपी इस चीज में आगे निकल जाएगी और उसका माइलेज मिलेगा?
जी नहीं, क्योंकि कांग्रेस की योजनाएं घर घर पहुंच रही हैं, हर घर में कांग्रेस का प्रचार उन योजनाओं के माध्यम से हो रहा है, उसके अलावा भी प्रचार हो रहा है। अब जो रोड शो कर रहे हैं वो 2023 की दिसंबर के बाद भी रोड ही पर रहेंगे, उनको सत्ता नहीं मिलेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरामैन धर्मेंद्र के साथ मैं कनिका, sach bedhadak, delhi.